हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आपके पास एक रैबिट है, सिंगल रैबिट है, फिर चाहे वो मेल हो या फीमेल, तो आपने एकदम सही वीडियो को क्लिक किया है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे साइन बताने वाली हूँ जो अगर आपके रैबिट में आपको दिखाई देते हैं तो आप इजीली समझ सकते हैं कि आपका रैबिट डिप्रेशन में जाने वाला है या जा चुका है। दोस्तों, सिंगल रैबिट जो होते हैं उनके बहुत ज़्यादा चांस होते हैं डिप्रेशन में जाने के, क्योंकि khargosh जो है वो ग्रुप में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। khargosh एक सोशल एनिमल होते हैं, तो अगर उन्हें सिंगल रखा जाता है तो बहुत ज़्यादा चांस होते हैं कि वो डिप्रेशन में चले जाएं। बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जाने की वजह से सिंगल रैबिट की मौत भी हो जाती है। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना, इस वीडियो से आप लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है, क्योंकि अगर आप ये साइन पहचान लेंगे, यानी कि आपका khargosh डिप्रेशन में जा रहा है और उसके लक्षणों को आप पहचान लेंगे, तो आप अपने khargosh को, प्यारे से khargosh को डिप्रेशन में जाने से बचा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस जरूर करना, जिससे कि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जान लेते हैं कि khargosh जब डिप्रेशन में जाता है तो क्या-क्या साइन आपको अपने khargosh में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, पहला जो साइन आपको अपने रैबिट में देखने को मिलेगा वो है कि आपका khargosh अकेले रहना ज़्यादा पसंद करेगा। वो ऐसी जगह रहना ज़्यादा पसंद करेगा जहां बहुत ज़्यादा अकेलापन हो और कोई उसे डिस्टर्ब करने वाला ना हो, जैसे बेड के नीचे, अलमीरा के पीछे, सोफे के नीचे या फिर कोई भी ऐसी जगह जहां आप लोग उसे ना देख सकें। वैसे तो दोस्तों, khargosh एक दो घंटे के लिए छिपकर ज़रूर बैठते हैं, ये इनकी हैबिट होती है। बट अगर आपका khargosh ज़्यादा से ज़्यादा या पूरा दिन आपसे छिपकर ही बैठता है, आपके साथ नहीं खेलता है, आपके पास नहीं आता है, तो आप समझ सकते हैं कि आपका khargosh डिप्रेशन में जा चुका है। सेकंड नंबर पर जो साइन आपको देखने को मिलेगा वो है khargosh में भूख की कमी होना। अगर आपका khargosh डिप्रेशन में है तो इस कंडीशन में उसकी भूख बहुत ज़्यादा कम हो सकती है। आप देखेंगे कि आपका रैबिट पहले जो खाता रहता था अब अचानक से खाना पीना कम कर देगा या बिल्कुल नहीं खाएगा। तो ये एक क्लियर साइन है कि आपका khargosh डिप्रेशन में जा चुका है। थर्ड नंबर पर जो साइन आप अपने khargosh में देखेंगे वो है कि आपका khargosh जो पूप करेगा वो एकदम से छोटी-छोटी सी करेगा। नॉर्मली रैबिट की पूप जो होती है वो थोड़ी बड़ी होती है, जैसी कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। लेकिन जब आपका रैबिट डिप्रेशन में जा चुका होगा तो उस समय आपके khargosh की पूप एकदम छोटी-छोटी सी देखने को मिलेगी।
फोर्थ नंबर पर जो साइन होगा वो है आपके khargosh के बिहेवियर में चेंजेस आना। अगर आपके rabbit के बिहेवियर में एकदम से चेंजेस आ जाते हैं, जैसे पहले जब आप उसे बुलाते थे तो फ़ौरन आपके पास आ जाता था, लेकिन अब नहीं आता, या फिर वो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो चुका है, आप पर अटैक करता है, आपको काटने की कोशिश करता है, तो ये भी दोस्तों एक क्लियर साइन है कि आपका rabbit ठीक नहीं है। अगर आपका rabbit पहले ठीक था, आपसे उसकी बॉन्डिंग भी अच्छी थी, आपके बुलाने पर आ जाता था, आपके साथ खेलता था, लेकिन अब वो बदल गया है, अब ऐसा नहीं करता, तो आप समझ सकते हैं कि आपका rabbit डिप्रेशन में जा चुका है। फिफ्थ नंबर पर जो साइन आप अपने khargosh में देखेंगे वो है khargosh का सुस्त रवैया। अगर आपका khargosh बहुत ज़्यादा सुस्त रहने लगा है, एक ही जगह बैठा रहता है, बहुत ज़्यादा उछल कूद नहीं करता, बैठता है तो घंटों बैठा रहता है, आपके गोद में नहीं आता, बहुत ज़्यादा उछल कूद नहीं करता, तो आप इजीली समझ सकते हैं कि khargosh डिप्रेशन में जा रहा है। सिक्स जो क्लियर साइन आप अपने khargosh में देखेंगे वह है दोस्तों कि आपका khargosh बार-बार अपने सर को नीचा करके अपनी बॉडी को गोल करके बैठेगा। khargosh के बैठने की इस पोजीशन को हंच्ड पोजीशन कहते हैं। अगर khargosh बार-बार इस पोजीशन में बैठता है और बहुत देर तक बैठा रहता है, तब भी आप इजीली समझ सकते हैं कि आपका khargosh बहुत ज़्यादा सैड है, वो डिप्रेशन में जा रहा है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ क्लियर साइन थे। अगर ये साइन आप अपने rabbit में देखते हैं तो आपको फ़ौरन एक्शन लेना चाहिए अपने rabbit को ठीक करने के लिए, उसे डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए। अब मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाली हूँ। अगर आप इन्हें फॉलो करेंगे तो आपका rabbit 100% डिप्रेशन से बाहर आ जाएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, उन टिप्स की बात कर लेते हैं। तो tip number one, tip number one ये है कि अपने khargosh के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करें। जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि rabbit एक सोशल एनिमल है, उसे ग्रुप में रहना अच्छा लगता है। तो अगर आपके पास सिंगल rabbit है तो इस कंडीशन में आपके सिंगल rabbit को बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत है। khargosh को अकेला बिल्कुल भी ना छोड़ें, उसके साथ दिन में कम से कम 2-3 घंटे ज़रूर स्पेंड करें। khargosh को अगर अकेला छोड़ के रखेंगे तो khargosh ज़रूर डिप्रेशन में चला जाएगा। टिप नंबर 2, khargosh को ज़्यादा से ज़्यादा खुला ही रखें। khargosh को अगर ज़्यादा से ज़्यादा बंद करके रखा जाएगा तब भी khargosh बोर हो जाते हैं, सैड हो जाते हैं और धीरे-धीरे डिप्रेशन में जाने लगते हैं। तो khargosh को केज में ज़्यादा बंद करके ना रखें। बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है या फिर रात के टाइम khargosh को बंद करके रख सकते हैं। बाकी टाइम पूरी कोशिश करें कि khargosh को खुला ही रखें। टिप नंबर 3, अपने khargosh को बेवजह तंग ना करें। अगर आपका khargosh बैठा है या आराम कर रहा है तो उसे डिस्टर्ब ना करें। khargosh को उसकी मर्जी के बिना ज़बरदस्ती गोद में ना उठाएं। ऐसा करने से khargosh परेशान हो जाते हैं, अपने ओनर से भागने लगते हैं और उनसे छिपकर बैठते हैं। अपने ओनर पर ट्रस्ट नहीं करते हैं और उनसे दूर दूर और अकेले रहने की कोशिश करते हैं और इसी वजह से डिप्रेशन में जाने लगते हैं। तो khargosh के साथ तो जोर ज़बरदस्ती बिल्कुल भी ना करें। टिप नंबर फोर, khargosh को हेल्दी डाइट दें। अनहेल्दी डाइट khargosh को बिल्कुल भी ना दें। अनहेल्दी डाइट लेने से khargosh के पेट में दर्द होगा और वो सैड होकर एक तरफ को बैठा रहेगा। इस कंडीशन में भी khargosh बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। टिप नंबर फाइव, अगर आपका rabbit सिंगल है तो आप उसे खेलने के लिए टॉयज़ वगैरह दे सकते हैं। rabbit एक एक्टिव एनिमल है। अगर आप उसे ऐसे रूम में रखते हैं जहां उसे करने के लिए कुछ भी नहीं है, तब भी आपका rabbit बोर हो जाएगा और धीरे-धीरे डिप्रेशन में चला जाएगा। आप उसे लकड़ी से बने टॉयज़ दे सकते हैं। टॉयज़ नहीं है तो आप सूखी लकड़ी भी अपने khargosh को चबाने के लिए दे सकते हैं। इससे दो फायदे होंगे, एक तो आपका khargosh इनसे खेलेगा, दूसरे अगर आपका khargosh इन्हें चबाता है तो आपके khargosh के दांत जो हैं वो बहुत ज़्यादा मेंटेन रहेंगे। khargosh के दांत ज़िंदगी भर बढ़ते रहते हैं और उन्हें मेंटेन करने के लिए khargosh घर के सामान को चबाने लगते हैं। तो एक तो आपके जो घर के सामान का नुकसान होगा वो बचेगा, दूसरे आपके khargosh के दांत मेंटेन रहेंगे और आपका khargosh खेलने में भी बिजी रहेगा। तो आप khargosh को सूखी लकड़ी वगैरह भी चबाने को दे सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ जाते जाते वीडियो को लाइक और साथ ही ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए हमारे channel ko support करना बिल्कुल मत भूलना। khargosh से जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूं। मिलते हैं दोस्तों अगली किसी नई वीडियो में।